आपका हमारे चैनल पे स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि 31 जनवरी 2018 को जो चंदर ग्रहन लग रहा है उसमें तुला राशी और तुला राशी के अलावार बिश्यक राशी के उपर क्या फर्क पड़ेगा या क्या प्रभाव पड़ेगा 31 जनवरी 2018 को इस साल का पहला चंदर ग्रहन घटित होगा या पूर्णे चंदर ग्रहन होगा जो भारत समेत विश्यक के कई देशों में देखा जाएगा वैदिक जोतिश के अनुसार या चंदर ग्रहन असलेशा नच्चत्र तता करक राशी में लग रहा है असलेशा बुद्ध का नच्चत्र है इसलिए इस नच्चत्र से समन्दित राशी के लोग के लिए ग्रहन समस्याय उत्पन कर सकता है अब चुकि प्रतिएक राशी पर ग्रहन का प्रभाव भिन भिन होता है अलग-अलग होता है इसलिए कुछ राशी वालों के लिए जो ग्रहन है वो कष्टकारी हो सकता है तो वहीं कुछ राशी के लिए लाबकारी होगा तो तुला राशी की जो हम बात कर रहे हैं तुला राशी को शायक विकारों से परिशानी बढ़ सकती है किसी बात का भै बना रह सकता है वो बात कोई भी हो सकती है शीवन में संगर्स बढ़ेगा तुला राशी वाले पारिवारिक जिवन में भी चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है अब बिश्यक्रासी किसी बात की चिंदा करने से आप स्विम को तनावगरस्त महसूस करेंगे प्रेम समंदों में समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है बेवज़ा कि विवादों से बचने की कोशिश करें पढ़ाई लिखाई में अर्चने आ सकती है तो धिन्यवाद आपका हमारे चैनल पे स्वागत है आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अगर यदि आपका हमारे वीडियो अच्छे लगें तो हम चाहिए कि आपका हमारे वीडियो को शेयर करते हैं धन्यवाद दूट